बिहार की 25 खबरों के साथ मैं नामिका आज है 25 सितमबर तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर भागलपूर के कई इलागों में बार की वज़ा से सरकों पर दिन काटने को हुए मजबूर भागलपूर में बार का पानी रेट लेवल क्रोस करने की वज़ा से नातनगर प्रखन के रन्नुचक, भुवालपूर, गोसा, इंदासपूर, रामचंदर, नवटोलिया, संकरपूर, रतिपूर, भतोरिया, राधोपूर और मागोपूर आधी के इलाकों सही छेत्र में कई जगा पर पूरित्रा से जीवन अस्त व्यस्त हो चुका है, जिसमें बीते दिनों रन्नुचक इलाके में 500 से अधिक घरों में बार का पानी प्रवेस कर चुका है, लोगों ने बार की वज़ा से अपने सामानों और छोटे बच्चों सही उठकर NH80 के किनारे अपना डेरा डाल दिया है, डिप्टी सीम सुसील मोदी जल जीवन हरियाली योजना के तहत खर्च होंगे 24,524 करोर, जल जीवन हरियाली अभियान योजना को संबोधित करते हुए डिप्टी सीम ने कहा है कि बिहार में 2 अक्टूबर से सुरू होने वा पुआ तलाब आदी योजना के साथ एकल प्लास्टिक बंद योजना एवं विच्छा रोपन प्रदूसन मुक्त विहार इत्यादी भी सामिल है। पुर्णिया, कटी हार, पस्चिमी चंपारन और सुपॉल के अधिकारियों को संतोस कुमार निराला और पडिवहन सचीव संजय एग्रवाल द्वारा सम्मानित किया गया। यह मौल पूरी तरह से वातानू कूली थें और इसमें एक ही छट के नीचे सभी तरह के खादी कप्रे, भागल पूरी, सिल्क, हैंड लूम, मधुबनी पेंटिंग के साथ, मधु और किसान चाची का अचार भी नए अंदाज में मिलेगा। जिसके बाद तीसरे तल पर बिहारी चाय का लेटी चोखा के भी तैयारी की जारी है। भोसित किया था। बता दे की डॉल्फिन परदेश में पहली PhD डॉक्टर गोपाल सर्मा ने की थी, जो कि फिलहाल भारतिय प्रानी सर्वेच्छन के बिहार प्रभारी वह वरियर बैग्यानिक है। इसके MCH मुझपरपूर में आयूसमान भारत योजना के तहट इलाज सराहनी होने पर प्रतम अवार्ट से किये गए सम्मानित। सरकार द्वारा आयूसमान भारत के तहट इलाज वेवस्था में इसके MCH स्रीकिस्न चिकिस्ता महविद्याले अस्पताल मुझपरपूर में 3984 मरीजों का अनिशुलक इलाज कराया गया है। इस योजना के तहर प्रती दिन आने वाली गड़ी मरीजों के पास गोल्डन कार्ट नहीं रहने के बावजूत तुरंट आउनलाइन निबंधन कर इलाज किया जाता है। जिसके उपलच्छे में आयुजित कारेक्रा में नोडल पदा दिखारी डॉक्पर सुसांद को राज अस्तर पर डिप्टी सीम सुसिल मोधी ने अवार्ड दे कर सम्मानित किया। विआईपी के अध्याच ने बैठक के दोरान डबल इंजन को बताया वेकार। विकास सिल इंसान पार्टी विआईपी के अध्याच मुकेश सहनी ने सुपॉल के सिम्री बक्त व्यारपूर पंचायत अध्याचों की बैठक के दोरान बैठक को सम्बोधित करते हुए पत्रकारों से बात चित की और कहा कि विआईपी पार्टी राज्य के लिए हमेशा ह मितकर का कार्या करती है जिसके दोरान उन्होंने ये भी कहा कि बिहार की जनता दबल इंजन की सरकार से उखता चुकी है जिसे पूरी तरह से बरलना होगा साथ ही कहा के नितिश कुमार सत्ता की कुर्सी पर कुंडली मार कर बैठे factor बैठे हैं और बिहार को नीचे के स्थर म परिवहन विभाग के साचीव ने बताया है कि अगले मां से ट्रेट सर्टिफिकेट ऑनलाइन कर सकते हैं, इसके साथ ही एनोसी के लिए भी घर बैठे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, यह प्रकिरिया सुरू हो चिकी है, साथ ही आफ्लाइन प्रदुसन प्रमान पत्र अब जा बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग BPSC ने एकसाइस दरोगा के लिए 126 पदों के लिए सारे रिक तष्टा परिच्छा P.E.T.E. का आयोजन 14 से 19 अक्टूबर को पतना के गरदनी बाग हाई स्कूल में आयोजित की है, इसके लिए इसकी वेबसाइट एडमिट कार्ड पर अपलोड कर दिये गये हैं, इमिल और SMS के माधियम से मुख्य परिच्छा में सफल सभी अव्यर्थियों को सुचित कर दिया गया है, जिसके बाद उन्हें सारे रिक तष्टा परिच्छा देनी होगी, जिनमें समान अंखोने पर अधिक डिग्री वाले को मानियता दी जाए जिसके बाद ही पतना में मेट्रो के काम को तेजी से सुरू करने का काम होगा, फाइनल समती हो जाने के बाद तीन साल के अंदर DMRC को पतना की धर्ती पर मेट्रो को उतार दिया जाएगा, अभी तक दो कोरिडर बनाने के लिए अलाइन्मेंट का ड्रोन सर्वे कर फीर लगा जारखन के लिए आर्मी मेडिकल कोर एंसी में 27 नॉवंबर को सिपाही फार्मा सेंटरल कोटी के उमिदवारों के लिए बहाली पर क्रिया शुरू होगी, इसके लिए अभीरती 28 सेतंबर से 11 नॉवंबर तक सेना की वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर पूरी जानकारी एवं आ ग्यता बाड़ावी कच्छा, आयू सेमा 19-25 वर्स, इसके अलावा B फार्मा 50 फिस्दी और D फार्मा 33 फिस्दी अंक के साथ पास होनी चाहिए, सिपाही फार्मा पद के लिए यूवकों को सारीरिक दच्चतावा मेडिकल जाज भी की जाएगी BPSC के पडिच्चा विसर पैटरंड में किये गए बदलाव, विहार लोग सेवा आयोग ने पडिच्चा के लिए सिलेवस में बदलाव की प्रकिरिया पूरी कर ली है, जिसमें UPSC की तरह ही पांच एचिक विसरों के सिलेवस पर पूरी तरह से अपडेट कर इस पायोग के अनुसार ही पूरी परिच्चा परणाली को अपनाया जाएगा, विहार कंग्रेस कमिटी ने बुलाई वैठक लिये गए आवस्यक निरने, कंग्रेस पार्टी ने सदाकत अस्रम में वैठक बुलाई जिसमें कंग्रेस सद्रसता अभ्यान सहित संगठन की पूती जैसे मुद्द पर विचार भी मर्ज किया गया, बैठक के अध्यचिता डॉक्टर महदन मोहन जहा ने किया, जिसमें बिहार प्रभारी विरेन सिंग्राठोर मुखे रूप से उपस्तित थे हैं 26 और 27 सितंबर को होने वाली बैंक यूनियन की हर्ताल टली बैंकों के विलाय को लेकर किये गया, बैंक करिमियों की यूनियन हर्ताल टल गई है, जिसके बारे में यूनियन लिडर्स विद सचीव राजीव कुमार के बीच हुई बैठक में, उन्होंने कहा कि सरकार ने उनकी मांगों को गंभीरता से लेते हुए, उस पर गंभीरता स सरक पर छत वाले घरों का 18 रुपे, मुखे सरक पर 12 रुपे, एवं अन्य सरक पर 6 रुपे प्रतिवर्ख फूट की दर से होल्डिंग टेक्स का प्रावधान है, जिसके बाद यह वैवसाईक हो जाने पर 3 गुना अधिक, यानि 18 की जगा 54 रुपे, 12 की जगा 36 रुपे और के साथ औरंगाबाद बिहार की बेटी ने साथ अफरीका पहुंच तिरंगा फहराया, बिहार के औरंगाबाद जीले के मदन पुरु प्रखंड के तेल डिहा गाउनिवासी अभे सिंग की बेटी सौमया सिंग ने साथ अफरीका के तंजानिया इस्थित मांट किलिम जारों पर देश का तिरंगा फरा कर देश का नाम रोसन किया है। बतादे कि इस पहार की उचाई समुद अतल से 1903-41 फूट उपर है जो कि बिस्व की दुर्गम चोटियों में से एक है जिस पर पारा माइनस 10 डिगरी सेल्सियस की तापमान में पहुँचने के बावजूद भी सौम उन्होंने कहा कि राजे सरकार इस अनके उतपादन के लिए हर संभव मदद करने का प्रयास करेगी। बिहार में प्याज का भाव 70 रुपए तक अक्टूबर महीने तक आ सकती है मुल्य में कमी। बिहार में बार और ओवरलोडिंग निरियात मना होने की वज़ा से बिहार क गिरावट आने की संभावना जताई जरी है। बता दे कि केवल पटना में प्रती दिन 20,000 किलो प्याज की खपत है लेकिन मार्केट में केवल 8-10,000 किलो ही पहुँच रहा है जिसके कारण मुल्यों में है व्रिधी। फिरोजपूर अस्पेशल ट्रेंज संख्या 04652 फिरोजपूर पतना अस्पेशल 5-9 एम 14 नवंबर को फिरोजपूर से दिन के 12 बच के 40 मिनट पर खुलेगी वहीं ट्रेंज संख्या 04651 पतना फिरोजपूर अस्पेशल 6-10 एम 16 नवंबर को पतना से राद 10 बचकर 45 मिनट पर खुलेगी 04650 बटा 04649 फिरोजपूर दर्भंगा फिरोजपूर अस्पेशल ट्रेंज संख्या 04650 फिरोजपूर दर्भंगा स्पेशल 6 वा 13 नमबर को फिरोजपूर से दिन के 12 बच के 40 बचे मिनट पर खुलेगी जबकि ट्रेंज संख्या 04649 दर्भंगा फिरोजपू मीटर उचे त्रिसूल परवत पर पहुंची शपरा जीले के सारन की सवीता महतो ने 7120 मीटर के तिसूल परवत पर 24 दिनों में परवत की चोटी तक पहुंच चुकी है बता दे की जीले की पानापुर के रहने वाली सवीता इंडियन मांटेट फाउडेशन की ओर से चैने 53 अ पहुंआर रवी ने अपनी टीम के साथ इन घाटों का ने रिच्छन भी किया जो की रेड लेवल से कडिब 1.08 मीटर उपर भढ़ रही थी जिसके बाद उन्होंने गंगानादी के जलस्तर को देखते हुए इसके एंट्री गेट को बंद रखने का निदेश दिया है बिहार विधान सभा के लिए जदियू ने बेलहर के प्रत्यासी का नाम तै किया बिहार में 5 विधान सभा और 1 लोग सभा सीट पर चुनाव होने को है जिसके लिए जदियू ने बेलहर विधान सभा के लिए प्रत्यासी के नाम तै कर दिये हैं जिसमें बांका के सांसत गिर्धारी यादव के भाई लाल धारी व्यादव विश से जदियों के प्रत्यासी होंगे, बता दे कि चार सीटों पर जदियों अपने उमिदवार उतारेगी, जबकि भाजपा में पिछली बार किसंगंज विधान सवा सीट से भाजपा ने पिछिंग को उमिदवार बनाया था, अब इस बार भी उन्हें ही पार्टी के तरफ से खरा किये जाने की बात की जा रही है, बिहार बोड ने बरहाई इंटर वर मैट्री के फ़र्म भरने की तारीक, बिहार बोड ने इंटर वर मैट्री के 2020 के विद्यार्थियों के लिए जिनका राइजिस्ट्रेशन 28-30 जुलाई के बीच हो चुका है, उन्हें दोवारा मौका दिया है, बिसभी छातर 24-26 सितंबर तक विलम सुल्क के साथ अपनी फ़र्म भर कर जमा कर सकते हैं, जो कि इंटर के लिए वेबसाइट www.basebinteredu.in पर और मैट्री के लिए www.biharboard.online पर जाकर अपना फ़र्म अपलोड कर सकते हैं, बता दे कि dummy admit card में सुधार 29 सितंबर तक किया जा सकता है, जिसके अंतरगत online सुधार के लिए किसी प्रकार की असुविदा होने पर मैट्रिक के लिए help line number 06122232074, 223257, 2232239 पर एवं intermediate के लिए help line number 06122232039 और 2235616 पर समपर कर समस्या का समधान ले सकते हैं, खेसारी लाल यादों ने अपनी विजेता ट्रॉफी को अपनी बेटी को किया डेडिकेट, भुषपुरी एक्टर खेसारी लाल यादों को को कोलकाता में आयुजित कारिकरम के दोरान मिला थ वेस्ट एक्टर का अवार्ट, जिसे उन्होंने अपनी बेटी को डेडिकेट करते हुए सोसल मीडिया के माध्यम से इंस्ट्राग्राम पर एक तस्वीर पोस्ट की हैं, जिसमें उन्होंने अपनी विजेता ट्रॉफी को अपनी बेटी को सौपते हुए लिखा है कि का स्कोर निर्धारित ओवर और फिर सूपर ओवर के बाद भी टाई रहता है, तो तब तक सूपर ओवर का परियोग किया जाएगा, जब तक कि कोई टीम साफ तोर पर विजेता नहीं बन जाती, सभी तरह के फाइनल मैचों पर यह नियम लागू होंगे, अभी के लिए इत